हेलो ऑल व्यूवर्स, आज इस वीडियो के अंदर हम जो चैप्टर करने जा रहे हैं उसका नाम है the mother of a traitor, मतलब एक आतंकवादी की माँ। इसके अंदर हम समरी देखेंगे। ये स्टोरी लिखी है बाय मैक्सिम गॉर्की और इस स्टोरी के राइटर है मैक्सिम गॉर्की। चलिए स्टार्ट करते हैं स्टोरी को। The story the mother of a traitor as the name suggested deals with Monna Mariana. ये जो स्टोरी है जिसका नाम है the mother of a traitor, ये मोना मैरियाना की से डील करती है। मतलब इसकी जो मदर है, यहाँ पे जो मदर वर्ड हुआ है, इस मदर का नाम क्या है? Monna Mariana. Okay, the mother of a traitor, और यही क्या है, एक आतंकवादी की माँ है। ट्रेटर मतलब आतंकवादी। चलिए आगे देखते हैं। Her son was the leader of the enemy who had surrounded the city. अब जो मोना मैरियाना का बेटा है वो आतंकवादियों का जो संगठन है उसका हेड है, लीडर है उसकी, जिसने, वो किसका लीडर है, जिस टीम ने पूरी की पूरे शहर को घेर रखा है उसका हेड है उसका बेटा मोना मैरियाना का। The enemy had surrounded the city in the tight of ring of steel. और किस तरह से घेर रखा है, बहुत ही जकड़ कर रखा है, पूरे स्टील का एक रिंग बना रखी है चारों ओर, बहुत ही टाइटली उसे घेर रखा है। They had also cut off all supplies of water and food, मतलब भोजन और पानी की सभी आपूर्तियों को भी बंद कर दिया है। इस तरह से उन्होंने उसे घेर रखा है। The people in the city knew that there was a little hope for help. मतलब जो पीपुल है जो सिटी में रह रहे हैं, शहर में लोग, वो यही सोच रहे हैं कि कुछ ना कुछ उम्मीद है कि हमें छुटकारा मिल सकता है उन आतंकवादियों से। But their hope of salvation, but their hope of salvation was waning day by day. लेकिन उनकी जो और चाहत है रहने की वो दिन प्रतिदिन क्षीण होती जा रही है, खत्म होती जा रही है। क्योंकि सही बात है, जब ना तो उनके पास पानी आ रहा है ना खाना आ रहा है, सब चीज़ की कट ऑफ हो चुकी है, तो बस वो अब ये सोच रहे हैं कि everything spoke spoke to them of death, मतलब हर चीज उन्हें अब बस डेथ को रियलाइज करवा रही है कि बस अब तो मृत्यु निश्चित ही है, क्योंकि उनके पास कुछ भी नहीं रहा है। Mariana moved about in the streets. अब जो मैरियाना है वो मूव्ड कर रही है, इधर से उधर जा रही है स्ट्रीट्स में, all alone, hated by most people, क्योंकि सभी को पता है जो उसका बेटा है वो आतंकवादी है, इसलिए कोई उसे पसंद नहीं करता है, सब उससे नफरत करते हैं और वो अकेली एक स्थान से दूसरे स्थान पर घूम रही है। She wandered from place to place by night, और रात को वो एक स्थान से दूसरे स्थान पर घूम रही है क्योंकि सब उससे नफरत करते हैं, कोई उससे बात नहीं करता, वो अलोन है, अकेली है। One day she saw a woman kneeling beside a corpse. उसने एक दिन एक औरत को देखा अपने घुटने को नीचे रखते हुए बैठे हुए एक कॉप्स के पास। कॉप्स होता है डेड बॉडी, ओके, जिसके अंदर वो डेड बॉडी रखी जाती है। It was the dead body of her son. और जो, जो वुमेन अपने बेटे की, मतलब वो जो बेटा था, उस डेड बॉडी जो थी वो उसके बेटे की थी। वो वुमन, वो देखती है मैरियाना एक औरत को एक डेड बॉडी के पास बैठे हुए, तो घुटने को, अपने घुटने को नीचे रखे हुए जमीन पर वो देख रही है, वो औरत बैठी है। वो जो बॉडी होती है उस औरत के बेटे की होती है। ओके, जिसका पति, her husband had died thirteen days ago. उस औरत का जो घुटने रखे हुए नीचे जमीन पर बैठी है, उसका पति तेरह दिन पहले मर गया था और लेकिन आज उसका बेटा भी मर गया है। Her son died that day. She said to Mariana, अब वो जो औरत है जो कॉप्स के पास बैठी है वो मैरियाना से क्या कहती है, now that he died honourably, वो कहती है कि मेरा बेटा देखो कितना ऑनरेबली मरा है, फाइटिंग फॉर his country, और अपनी कंट्री के लिए लड़ते हुए। I can say that, मैं कह सकती हूँ, आई फियर्ड फॉर हिम, मुझे उसके लिए पहले डर था। वो जो लेडी बता रही है जो कॉप्स के पास बैठी है, वो डेड बॉडी के लिए क्या कह रही है कि मेरा बेटा जो इस डेड बॉडी, जब जो जिसकी ये डेड बॉडी है, वो कितना ऑनरेबली अपनी कंट्री के लिए फाइट करते हुए शहीद हो गया है। I can say that, मैं ये कह सकती हूँ, पहले मुझे उसके लिए डर था। He was light hearted, क्योंकि वो बहुत ही नर्म दिल का इंसान था, नर्म दिल का इंसान था, तो मुझे डर था कि कहीं वो वैसा ना बन जाए जैसा मैरियाना का बेटा आतंकवादी बना था, तो उससे कहीं ना कहीं डर था। He was light hearted, too fond of revelry and I fear that might betray of his country, कहीं अपनी कंट्री के साथ वो धोखा ना कर दे, क्योंकि बड़ा लाइट, लाइट हार्टेड था और बड़ा ही uh, मासूम सा था मेरा बेटा, भोला भाला जिसे हम कह सकते हैं। As did the son of Mariana, जैसा कि वो मैरियाना का बेटा कितना धोखेबाज निकला, अपनी कंट्री के लोगों के साथ ही वो चीट कर रहा है। मेरा बेटा भी कहीं वैसा ना निकल जाए, बेट्रे ना कर दे, कहीं धोखा ना दे दे मेरी कंट्री को, ऐसा मुझे डर था। लेकिन नहीं, मेरा बेटा बड़े ही ऑनरेबली कंट्री के लिए फाइट करते हुए मर गया। The enemy of God and man, the enemy of God and man मतलब the leader of our foes, may he be so cursed and the womb that bore. अब देखिए, जो वो औरत थी कॉप्स के पास जो बैठी थी, उसे ये नहीं पता था कि वो मैरियाना से बात कर रही है, मैरियाना के बेटे के बारे में ही, क्योंकि मैरियाना ने अपना मुंह छुपा रखा था। तो वो बताती है कि भगवान ऐसे लोगों को किस प्रकार भेज देते हैं धरती पर, और कैसे जो उसे जन्म देने वाली कोख है, वो एक्चुअली वॉर्म का मतलब कोख होता है, वो कितनी श्रापित कोख होगी जिसने ऐसे बेटे को जन्म दिया जो आज कंट्री के लिए इनेमी बन गया है। एक्चुअली वो कह मैरियाना को रही थी, लेकिन उसे ये नहीं पता था कि मैरियाना उसके सामने खड़ी है।
ओके, ये बात यहाँ पे कही गई है। The old lady did not know that she was talking to Mariana herself, उसे नहीं पता था। Mariana covered her face and went on her way, लेकिन वो अब चुपचाप चली जाती है, अपने फेस को ढक लेती है और वहाँ से चली जाती है। The next morning she went to the city defenders and said, अगले दिन जो मैरियाना होती है वो सिटी डिफेंडर्स के पास जाती है, रक्षकों के पास जो रक्षा कर रहे हैं सिटी की, उनके पास जाके कहती है my son has come to be your enemy, कि मेरा बेटा तो आपका दुश्मन बन चुका है। इधर किल मी, अगर मुझे या तो मुझे मार दीजिए, और open the gates that I may go to the him, अगर या तो मुझे मार दीजिए क्योंकि मेरा बेटा जो है आपका दुश्मन बन चुका है, या फिर मुझे जाने दीजिए, गेट खोल दीजिए ताकि मैं उसके पास जा सकूँ, अपने बेटे के पास। This olders took counsels with one another and decided that it was no use killing the lady for the signs of her son. जो रक्षक होते हैं वो क्या कहते हैं, आप आपस में कंसल्ट करते हैं और क्या डिसाइड करते हैं कि हमें उस इसके बेटे के लिए इस औरत को नहीं मारना चाहिए क्योंकि इसकी गलती नहीं होगी, क्योंकि ये इसका बेटा ऐसा बन गया है, इसके संस्कार ऐसे नहीं होंगे। वो आपस में ही सलाह मशवरा करते हैं। They were certain that she could not have led her son to commit the terrible sign. वो ये भी कहते हैं कि इस औरत ने अपने बेटे को ऐसे दुष्कर्म करने के लिए प्रोत्साहित तो हरगिज नहीं किया होगा। Therefore they opened the gate, इसीलिए वे गेट खोल देते हैं और let her go, और उसे जाने देते हैं। इन द एनिमीज कैंप, अब दुश्मनों के कैंप के अंदर, the soldier inquired from her who she was and why she had come. अब जो सोल्जर होते हैं और बाकी के इनेमी कैंप के, वो देखते हैं कि ये कौन है और क्यों आई है, तो अब वो पूछते हैं उससे। तो शी रिप्लाइड, अब वो क्या कहती है, your leader, your leader is my son. आपका जो लीडर है वो उन रक्षकों से कहती है, इनेमी कैंप के रक्षकों से कहती है, आपका जो लीडर है वो मेरा बेटा है। शी सेड, वो कहती है, just then come her son, और वो अपने बेटे के पास आ जाती है।